इस दिवाली पर बनाए Original हलवाई जैसे kaju katli. है everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे kaju katli एकदम इजी तरीके से। तो देखिए इस तरह एकदम हलवाई जैसे वाइट वाइट और बहुत ही सॉफ्ट। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम काजू ले लिया है, मतलब दो कप होगा। तो पहले देखिए एक कप डाली हूँ, फिर इसी में नाप कर जो 250 ग्राम काजू को कप में भी नाप कर बता रही हूँ। दो कप हो गया है। अब इसमें दो तीन बार इसे अच्छे से पानी से धो लेंगे, ठीक है, ताकि ऊपर जितना भी अगर कुछ लगा होगा तो निकल जाए। तो धोकर ले ली हूँ। अब पूरा दो तीन कप पानी डाल दी हूँ और वन फोर्थ कप दूध डाल दी हूँ, उबला हुआ ठंडा दूध। फिर इसे दो तीन घंटा ऐसे ढककर रख देंगे तो ये सॉफ्ट हो जाता है एकदम बढ़िया सा फूल कर। देखिए तीन घंटे बाद देख रहे हैं ना, एकदम दूध और पानी से बढ़िया सा फूल गया था। वो सारा पानी मैं फेंक ली हूँ और छान कर काजू का भी पीस लेंगे। ऐसे ही पीसेंगे बिना पानी डाले। अगर आपका अगर नहीं पीसेगा, थोड़ा दरदरा रहेगा तो एक दो चम्मच पानी डालकर इसे पीस सकते हो। तो पीस लिया है। अब सारा मैं ये काजू के पेस्ट को बाउल में निकाल रही हूँ। सारा इस तरह आप निकाल लीजिए, बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही शुद्धता के साथ ये मैं kaju katli बना रही हूँ। आप भी इस तरह ट्राई करना, ठीक है। तो देखिए दूसरा भी मैं ऐसे, मतलब दूसरे बार भी मैं ऐसे पीस कर सब निकाल रही हूँ। एक दो चम्मच पानी डालकर आप पीस सकते हो, लेकिन थोड़ा ज़्यादा देर तक हमें कंटिन्यू पकाते रहना है। तो देखिए अभी कढ़ाई में गैस में नहीं बैठाई हूँ, kaju katli का पेस्ट डाल दी हूँ और उसमें शुगर पीसी हुई शक्कर एक कप डाली हूँ, ठीक है। 200 ग्राम शक्कर, 250 ग्राम काजू होगा तो 200 ग्राम शक्कर ले लेना। एक कप में शक्कर डाली हूँ। शक्कर अपने अनुसार डाल सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर मीठा कम खाना चाहते हो तो मीठा मतलब कम शक्कर डालना, अगर थोड़ा ज़्यादा खाओगे, अगर शक्कर आपको ज़्यादा पसंद है तो डेढ़ कप डाल देना, ठीक है। तो सभी को मैं पहले मिक्स कर ली हूँ। अब पूरा मिक्स हो जाने के बाद शक्कर और काजू का पेस्ट पूरा मिक्स कर ली हूँ। वो सब मिक्स हो जाएगा तो गैस का फ्लेम ऑन करके एकदम धीमी फ्लेम में बैठाना। अभी मैं ये इलायची पाउडर थोड़ा सा मैं डाल दी हूँ, ताकि खुशबू अच्छा है। आप इसमें एक चम्मच घी भी डाल सकते हो, लेकिन मैं बिना घी डाले मैं बना रही हूँ। तो देखिए, लेकिन नॉन स्टिक पैन में ही, चौड़ा वाला पैन में ही बैठाना, ताकि करने में एकदम ईजी हो और तले में न चिपके। तो इस तरह हमें कंटिन्यू एकदम पेशेंस के साथ इसे अलटते पलटते रहना है, ठीक है। कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक ये हलवा की तरह एकदम थिक नहीं हो जाता, ठीक है। अभी भी बहुत लिक्विड जैसा है और हमें इसे पकाना है। तो जब तक ये डो के तरह एक नहीं बन जाता तब तक हम इसे कंटिन्यू करते रहेंगे। तो कैसे पता चलेगा, थोड़ा सा बीच बीच में से निकाल कर ऐसे देखते रहना। ठंडा होने के बाद जैसे गोला जैसे लड्डू जैसे होगा तो अपना ये डो एकदम परफेक्ट है, ठीक है। हाथ में से थोड़ा घी लगा कर देखना गोल होता या नहीं। अगर हाथों में चिपकने लगेगा तो और इसे मतलब चलाते रहेंगे गैस के फ्लेम में। हाई फ्लेम नहीं कर देना वरना ब्राउन हो जाएगा। ऐसे ही लो फ्लेम में बीस तीस मिनट लगेगा, पूरा ऐसे अलटते पलटते रहना, ठीक है। तो देखिए अभी मैं थोड़ा सा निकाल कर देखी हूँ, डो एकदम परफेक्ट है और कढ़ाई से छूटने लगा है, पूरा गोल भी हो जाता है। थोड़ा सा लेकर देखे हैं तो अभी कैसे एक प्लेट में, स्टील के प्लेट में अगर ये बटर पेपर नहीं होगा तो उसमें घी लगा लेना और ये सब डाल देना उसमें जो हम बनाए हैं काजू का डो। ठीक है, मैं बटर पेपर ली हूँ, इसमें भी घी लगा लेना, फिर ये डो को निकाल लेना तो चिपकेगा नहीं। फिर इसे थोड़ा हम ऐसे गूंथ लेंगे, मसल लेंगे, गरम गरम रहता है ना, ताकि फिर अच्छे से हो जाए। गूंथ लेंगे थोड़ा एक बार, फिर ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा थिक हो जाएगा। फिर हम इसे बेलेंगे, काजू का शेप देंगे। तो इस तरह से आप करिए। अगर आपका थोड़ा जैसे पानी जैसा हो जाता है तो क्या करोगे, और थोड़ी देर इसे भुनोगे और थिक होने तक, ठीक है। अगर एकदम डो हार्ड हो जाता है तो उसके लिए गर्म पानी का हाथ ऐसा करके इसको गूंथते रहने का, मसलने का, ठीक है, डो बनाते रहने का, तो हो जाएगा, परफेक्ट एकदम होगा, कुछ ख़राब नहीं होगा। अगर उससे भी आपका नहीं होगा तो इसी तरह फिर घी डालकर कढ़ाई में आप ये बना दीजिए, हलवा जैसा बना लीजिए, खाइए, बहुत अच्छा लगता है। सिर्फ काजू और शक्कर तो है, कुछ बिगड़ेगा नहीं, हलवा बना लेना, ठीक है। तो इस तरह देखिए अभी मैं बेल रही हूँ, पूरा ये थिक हो चुका है, बेलने लायक हो चुका है। अभी भी थोड़ा गर्म है तो गरम गरम में ही मैं थोड़ा इसे बेल रही हूँ, दोनों तरफ ऊपर नीचे से इसे बटर पेपर लगा कर ताकि ना चिपके। ऊपर से घी भी लगा ली हूँ और इसे चौकन आकार दे देंगे, चौकन शेप का कर लेंगे, ठीक है। फिर इसे एक घंटा दो घंटा ऐसे रेस्ट के लिए रख सकते हो ताकि थोड़ा और सेट हो जाए, ये हवा लगे, सूख जाए, ठीक है। तो इस तरह देखिए मैं इसे अभी निकाल लूँगी, पूरा चौकन शेप जब तक नहीं हुआ तब तक आप कर लेना। आप जैसे गोल भी बनाना चाहते हो तो गोल भी कर सकते हो, बस अब हमें इसे क्या डायमंड शेप में काटना है। तो इस तरह चौकन शेप में ज़्यादातर हलवाई लोग करते हैं और पूरा चारों तरफ भी इसे स्पैचुला से सेट कर लेंगे, चौकन शेप दे देंगे और इसे एक घंटा बाहर एक घंटा रखना ताकि थोड़ा और हवा लगकर सूख जाएगा, ठीक है। हवा लगकर सूख जाएगा तो ये काटने में इजी रहेगा। अभी गर्म है, गरम गरम में काटोगे तो खुरदरा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा ये सूख जाए तो एकदम आसानी से कट जाएगा और बहुत मस्त सॉफ्ट रहता है, ठीक है। तो इस तरह आप ऐसे kaju katli बनाइए और एकदम घर पर क्या शुद्धता से बनाए रहते हैं, और बाहर ऐसे लाओगे तो मिलावट रहता है। तो इस दिवाली में आप इस तरह kaju katli बनाइए। kaju katli तो सभी को पसंद है। और चांदी वर्क ऐसे ठंडा हो जाने के बाद थोड़ा चांदी वर्क ऐसे लगा देना। आप अगर आपके पास होगा तो, नहीं होगा तो सिंपल ऐसे ही आप खा सकते हो। और पेड़ा का जो खोखा आता है kaju katli का, उसमें सजा कर रख देना और फ्रिज में एकदम 20-25 दिन आराम से ये रहेगा, कुछ ख़राब नहीं होगा, कुछ नहीं, क्योंकि सिर्फ काजू है और शक्कर है, तो आराम से ये रहेगा, आपका कुछ इसमें नुकसान नहीं है। अगर आपका नहीं होगा, नहीं आएगा ऐसा kaju katli बनाने नहीं आएगा, तो भी ये पेस्ट को आप हलवा के तरह भी बनाकर खा सकते हो। तो पहले ये ट्राई करना है इस दिवाली में, ठीक है। बाकी सब तो हम सूखे सब फरसाण वगैरह बनाते हैं, लेकिन इस बार kaju katli बनाकर ट्राई करना, ये होता है या नहीं।
देखिए मैं अभी ठंडा ये हो गया है पूरा एक घंटे के बाद मैं इसे देखी हूँ पूरा ठंडा हो गया। तो फॉइल पेपर अभी मतलब फॉइल पेपर बोल रही हूँ, चांदी वर्क लगा रही हूँ। और ऐसे बड़ा सा स्केल होगा तो पहले नाप लेना, काट लेना, सब शेप दे देना, फिर कट पिज़्ज़ा कटर से या नाइफ से ऐसा काट लेना, ठीक है। तो देखिए कितना मस्त हुआ ना, डायमंड शेप आया है। तो इस तरह आप चांदी वर्क भी लगा सकते हो और बिना चांदी वर्क लगाए भी सर्व कर सकते हो। तो ये बहुत ही सॉफ्ट और मस्त हुआ है, आप एक बार करके इसे देखिएगा, ठीक है। ज़्यादा पानी नहीं डालना, एक दो चम्मच ही पानी डालना और शक्कर अपने अनुसार एक कप या डेढ़ कप पिसा हुआ शक्कर। तो देखिए मैंने कितना अच्छे से सब ये काट लिया है। जितने बड़े बड़े चाहिए, जितना आपको जैसा शेप चाहिए, छोटे बड़े ऐसे कर सकते हो। मैं थोड़ा सा एक छोटा सा पीस ऐसे आपको सॉफ्ट हुआ या नहीं दोनों तरफ ऐसे आपको मैं बताऊंगी। और फिर ये सारा पेड़ा के खोखे में रख दूंगी, फ्रिज में रख दूंगी, तो आराम से दिवाली में ये हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोनों तरफ कितना चिकना है, एकदम मस्त लग रहा है ना। इस तरह पीस कर मतलब सोख करके करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। तो देखिए इतना ऐसे सॉफ्ट है। तो इस तरह kaju katli बनाइए, खाने में भी बहुत टेस्टी है और हेल्दी है, ठीक है। बस इसे दो तीन घंटा भिगो देना, फिर उसे मतलब जो हलवा के तरह एकदम ठीक होने तक करते रहना है। और फिर बाद में बस डो को थोड़ा डो के तरह हाथ में गूंथने के तरह हो जाएगा तो बस बेल कर इसको बेलेंगे, फिर एक दो घंटा या सात पाँच घंटा भी रख सकते हो, ठीक है। अगर ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना।